विल्कम बाइक एंड फीर एक बार वही चीज़े हो लिए जो अक्सर होती भाई जब रियल एक्षिन यूरोस की बारी आती तो और यह किस तरह से सपोर्ट करती हुआ आपके सामने और इससे कहें नहीं कि आपको हलका से आइडिया लगना चाहिए कि पिछले साल जो आपने कम बाई जस मेरी नजर पड़ी यहां पर मेंगिंग वेडियो ऑफ भाई पठान और हम लोग जानते हैं कि हमारे शारुक सर ने उसके अंदर किस तरह से वी एफेक सीज़े वगरा यूज करते हैं हम लोग यह चीज़ जानते हैं कि बाई शारुक सर अपने एक रूमांटिक ही अब तक बॉल्यूड के इतिहास में इंडियन फिल्म रिश्री के इतिहास में आइसी रो आक्षिन परफॉर्म करने वाले हीरोज एसे रो आक्षिन मूवी नहीं बनी है और ओडियन्स इसको समझ रिए गाइस जस्ना में आवे वीउस देख रहा था कि भाई कि इतना पब्लिन सपोर्ट किया था उस मूवी को क्यों कि हम लोग ने बहुत बढ़े क्लेक बढ़े होगा कि आसले नकली वालग बात हो आप समझ जाते हैं बट कहीं ही ना कहीं भाई 1.5 वीलियन जाइस 1.5 मिलियन वीउस 40-something thousand के आसपास यहां पर 44-45 thousand के आसपास लाइक उस वीडियो के उपर एक साल हो गया वो भी वायरफ जैसे चैनल के उपर एक साल वायरफ के चैनल के उपर और आपको याद है आपने साइद सुना भी होगा कि उसके जो ट्रेलर ने भाई रिकॉर्ड बनाए थे यहां पर उसके रिकॉर्ड बना दे थे 100 मिलियों मतलब काफी लोग यहां पर बाते कर रहे थे हलाएक इसमें बहुत कुछ जो बोर्ट से कमाल रहता है काफी कुछ फेक रहता है बट लोग नहीं समझ पा आयते हो इस टाइम लेगिन कहीं आप दिर दिर लोगों के सामने काफी कुछ सार हो गए 44-45,000 प्लस यहां पर लाइक्स और बड़े में छोटे मियां जो अभी छे दिन पहले यहां पर इनका मेकिंग वीडियो रिलीज हुआ जिसके बाद कई नहीं के लोगों को मालूम पढ़ चुका है कि यहां यह मूवी कितनी बड़ी है कितनी स्पेशल है और किस से यहां पर action scenes को खुद हमारे heroes ने किसे से परफॉर्म किया है अलियाबा जफर ने किस रहसे अपना vision दिखा है लोगों के सामने भाई 6 दिन के अंदर यहां पर 1.7 million प्लस व्यूज हो चुके हैं 38,000 3040 के आसपास यहां पर भी इसके likes हो चुके हैं सिर्फ 6 दिन के अंदर और सिर्फ इतना ही नहीं अगर IMDB के उपर तुम लोग चेक करते हो ना तो release को movie को अभी फिलाल के समय जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूं लगबग 55 डेस बचे हुएं अभी लगब 55 दिन बाकी हैं और उसके बावजुद हम लोग यहां पर IMDB के most anticipated movies के लिस्ट में एंट को संद में आ रहे हैं तो समझो इस चीज को कि भाई यह movie किस लेबल की है कितनी बड़ी है और यह जब आएगी इसका potential कितना जाद है इसलिए तुम को बार बताता हूं कि भाई इस movie का potential बहुत जाद है इस तरह की movie आज तक हम लोग ने witness नहीं किया है और इसके case में सब कु कुछ real है और कई सरे हमारे शारुक सरके जो fans हैं जो हर बार फालतों की बाते करने आ जाते हैं देखो मैं यहाँ पर comparison इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको चीज समझ में आए मैं मानता हूं कि भाई पठान अच्छी movie थी ठीक था उसने collections किये थे लेकिन जो आपने चीजे दे आप इसको समझो कि जब पठान जैसी movie को लोगों ने support किया तो इसको कितना support लोग करेंगे इस movie को लोग कितने खुश हैं फिलार किसमें वहां पर एक making video इनका भाई वायरफ के बड़ी movie वायरफ के चानल के ओपर जिनका सब्सक्राइबर सो उनकी बड़ी movie के वीउस के record making videos के recording तोड़के बैठाई बंदा समझ के चो लोग आपने पास यह और गैनिक है यह रियल है इसमें कुछ भी फेक नहीं कुछ भी बोर्ट का इसमल ही किया गया समझो समझो और धमागा जो है अपनी बहुत बड़े तरीके से करने वाले हैं बहुत लोगों को आइडेल लग जाएगा लेकिन काफी लोग जहां पर अभी भी ट्राइब कर रहे हैं गलत दिखाने के लिए निगेटिव प्रूफ करने के लिए या फिर movie के अंदर कुछ निगेटिविटी ढूनने के लिए तो लोग बहुत जली कोमा म के साथ-साथ कोर्परेट वालों के लिए तो ने बागे हैं अब इतने बागे हैं अब इतने बागे